हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर RIMC एस्पिरेंट्स के लिए, इवन पेरेंट्स के लिए भी, क्योंकि काफ़ी क्वेरीज हमारे पास आते हैं कि सर हम कैसे RIMC की तैयारी करवाएँ या किस तरीके से बच्चे का RIMC का एग्ज़ाम क्लियर करवाया जा सकता है। तो आइए आज उसी के बारे में बात करते हैं। मेरा नाम है सूरज आर्या, वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। Let's get started. देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो आज का मुद्दा है, जो आज का टॉपिक है, वो है how to clear the RIMC examination. ठीक है, आप किस तरीके से Rashtriya military College, जो RIMC Rashtriya Indian Military College जो एग्जाम है, उसको आप कैसे क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, देखिए कुछ पॉइंट्स हैं इसमें बड़े इंपॉर्टेंट, उसके बारे में बात कर लेते हैं। और उससे भी पहले ये जान लेते हैं कि RIMC एग्ज़ाम है क्या। ठीक है, Rashtriya Indian Military College, ऐसा हो सकता है कि कुछ पेरेंट्स नए हों और ये वीडियो अचानक से आ, उनके चैनल पे आ गई हो और वो इस वीडियो को देख रहे हो, तो वो सोचेंगे या हैरान परेशान होंगे कि RIMC होता क्या है। तो पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि RIMC एक बहुत ही रेप्यूटेड स्कूल है, which is military based school, और ये चाहता है कि बच्चे यहाँ से आर्म्ड फोर्सेज में जाएं, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में। ठीक है, तो बहुत ही बेसिक भाषा में मैं आपको बता रहा हूँ कि RIMC एक स्कूल है, बहुत ही प्रेस्टिजियस स्कूल है। ऑल ओवर इंडिया सिर्फ एक ही स्कूल है जहाँ पर आले दर्जे की पढ़ाई बच्चों की होती है, आले दर्जे की फैसिलिटी बच्चों को दी जाती है, खूब सारा एक्सपोजर बच्चों को दिया जाता है ताकि एक ओवरऑल बच्चे की पर्सनालिटी बन सके। आप ये समझ लीजिए कि स्कूलिंग नहीं है, यहाँ पर बच्चों को ऑफिसर बनाया जाता है, मैं ये कहूँगा डायरेक्टली आपसे। ठीक है, तो आप ये सोच लीजिए कि जो लोग पेरेंट्स जिनको नहीं मालूम RIMC क्या है, तो RIMC एक स्कूल है जो आपके बच्चे को ऑफिसर बनाएगा, आप इतना समझ लीजिए। ठीक है, अच्छा, इसके थोड़ा सा एग्जाम के बारे में समझ लेते हैं, इस स्कूल के एग्जाम के बारे में। ठीक है, तो जो एग्जाम है RIMC का साल में दो बार होता है, एक होता है जून के महीने में और एक होता है दिसंबर के महीने में। और बेसिकली इसमें क्या एसेस किया जाता है, क्या एग्जाम में आता है, बेसिकली आप एकेडमिक्स में कैसे हैं, ठीक है, थोड़ा सा आपकी मेंटल एबिलिटी भी देखी जाती है। आजकल आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं रीजनिंग के, तो आपकी मेंटल एबिलिटी भी देखी जाती है, और साथ ही साथ आपकी फिजिकल फिटनेस का भी काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है इस एग्ज़ाम में, क्योंकि इस एग्ज़ाम में एक बहुत ही एग्जॉस्टिव मेडिकल है। रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद आप लोगों का मेडिकल भी होता है, ठीक है, और मेडिकल का डायरेक्ट कनेक्शन आपके फिजिकल एक्टिविटी से है, मैं कहूँगा। ठीक है, अगर आप फिजिकली फिट हो तो मुझे लगता है कि आपको मेडिकल में कोई नहीं रोक सकता, आप मेडिकली भी फिट होंगे। ओके, हाँ, कुछ केसेस हो सकते हैं, कुछ स्पेसिफिक केसेस हो सकते हैं, उनके बारे में मैं बात नहीं करूंगा, बट इन जनरल मुझे लगता है कि बच्चे सभी बहुत फिट होते हैं, बस थोड़ा सा अगर वो अपने फिटनेस पे ध्यान दें। ठीक है, तो RIMC एक ऐसा एग्जाम है जो साल में दो बार होता है, उसके बारे में मैंने बात कर ली, और साथ में आपकी मेंटल एबिलिटी, एकेडमिक्स, ये सारी चीज़ें RIMC चेक करता है अगर आपको RIMC में एडमिशन चाहिए तो। अब ये जो RIMC का एग्जाम है ना, बेसिकली ये दो स्टेजेस में होता है। ठीक है, देखिए सबसे पहले तो इसमें एक रिटन एग्जामिनेशन होता है।
और रिटन एग्जामिनेशन के बाद इंटरव्यू होता है, ठीक है। अभी मैं दो स्टेजेस के बारे में बात कर रहा हूँ। जो तीसरा चरण है वो मेडिकल है, ज़रूर उसके बारे में तो मैं बात करूंगा ही करूंगा, लेकिन फिलहाल ये दो चरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे हाथ में है। मेडिकल हमारे हाथ में नहीं है, क्योंकि मेडिकल इन द सेंस कि अगर आपको कोई मेडिकल प्रॉब्लम है या नहीं है तो वो डॉक्टर्स चेक करेंगे ना, हम कोई अपनी प्रॉब्लम थोड़ा रेक्टिफाई कर सकते हैं। लेकिन हाँ, हम लोग अपने आप को फिजिकली फिट रख सकते हैं, जिससे बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स बच्चों को होती हैं वो ऑटोमेटिकली रिजॉल्व हो जाती हैं। फिजिकल फिटनेस के ऊपर मैं स्पेशली स्ट्रेस डाल रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बारे में आगे भी बात करेंगे। तो बेसिकली दो स्टेजेस आपको देखने को मिल रही है। एक तो है रिटन एग्जामिनेशन। रिटन एग्जामिनेशन में आपसे कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, एक तो मैथमेटिक्स हो गया, इंग्लिश हो गया और जीके हो गया। These are three important subjects, ठीक है। आपके एप्टीट्यूड को भी टेस्ट किया जाता है बेसिकली, क्योंकि, अ, एनालिटिकल रीजनिंग भी आजकल एग्जाम्स में आई जा आ रही है। सेकंड है आपका जो चरण, जो सेकंड स्टेज है वो है इंटरव्यू। और इंटरव्यू में बेसिकली, अ, आपकी, अ, आपकी पर्सनालिटी को देखा जाता है, आप किस तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, तो वो इंटरव्यू का पार्ट है। इसके बारे में भी अभी हम बात करेंगे लास्ट में। लेकिन याद रखना कि रिटर्न जो एग्जाम, जो बच्चे रिटन एग्जाम क्वालिफाई करेंगे सिर्फ उन्हीं बच्चों का इंटरव्यू होगा। और इंटरव्यू होने के बाद फिर एक ओवरऑल मेरिट लिस्ट बनती है, मेडिकल होता है और उसके अकॉर्डिंगली बच्चे का एडमिशन RIMC में होता है, ठीक है। तो दो स्टेजेस के बारे में मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। अब वो क्या टिप्स हैं, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वो क्या टिप्स हैं RIMC एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने के लिए, जो मैं आपके सामने आज बोलने जा रहा हूँ। बहुत पेरेंट्स के हमारे पास कॉल्स आते हैं कि सर क्या सही समय रहेगा बच्चे को RIMC के एग्जाम की तैयारी करवाने के लिए। तो मैं कहता हूँ कि जल्द से जल्द आप बच्चे की RIMC की तैयारी करवाइए, राइट फ्रॉम क्लास फोर्थ। तो मेरा तो मानना है कि हम लोग तो क्लास फोर्थ से बच्चों को हैंडल करते हैं या उनको एंटरटेन करते हैं, लेकिन पेरेंट्स की ड्यूटी होनी चाहिए कि right from class first second से उसको थोड़ा थोड़ा आप फीड करते रहिए, उसकी मैथ्स को और स्ट्रॉन्ग करें, नंबर्स के साथ कैलकुलेशंस के साथ उसके साथ आप वर्क करें, बच्चे को नई नई वोकैबुलरी आप सिखाएं, बच्चे की इंग्लिश पे थोड़ा सा वर्कआउट करें, तो वो कहीं ना कहीं, और पर्सनैलिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है, फिजिकल फिटनेस बड़ी इंपॉर्टेंट है, तो छोटे से ही आप बच्चे के साथ, ये पेरेंट्स का रोल रहेगा। लेकिन जहाँ पर गाइडेंस या टीचर्स का रोल आता है तो राइट फ्रॉम क्लास फोर्थ आप बच्चे की तैयारी RIMC की करवा सकते हैं। तो पहला पॉइंट यही है that you have to start early, क्योंकि दे-, देखिए प्रिपरेशन इज द की, तैयारी ही मतलब बेसिकली सोल्यूशन है RIMC एग्जाम निकालने का। तो तैयारी जो सबसे ज़्यादा करेगा, अगर आप अपनी तैयारी पहले से ही कर लेंगे तो डेफिनेटली आप एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे और आपको काफ़ी समय मिल जाएगा अपने सिलेबस को कवर करने का, उसको रिवाइज करने का, ठीक है। तो दिस, तो पेरेंट्स की क्वेरी आई थिंक रिजॉल्व हो गई होगी कि जल्द से जल्द आप बच्चे की RIMC की तैयारी करवाएं। अगर बच्चे छोटे हैं तो अभी से आप ही बच्चों को कहीं ना कहीं गाइड करें, और जब बच्चा फोर्थ में जाए तो फिर आप उसको कहीं बाहर से गाइडेंस दे सकते हैं। आप हमसे भी बच्चे की गाइडेंस दिलवा सकते हैं। Defence Officers Academy कहीं ना कहीं बच्चे को RIMC, RMS और SAINIK SCHOOL के लिए प्रिपेयर करवाता है, लाइव भी करवाता है, ऑफलाइन भी करवाता है और रिकॉर्डेड कोर्सेज भी हमारे पास हैं। तो जो आपको बेहतर लगे, जो ऑप्शन आपको बेहतर लगे, उस उस ऑप्शन की तरफ आप जा सकते हैं। और जो हमारा पर्सनल असेसमेंट है, हम तो भैया ऑफलाइन प्रेफर करते हैं क्योंकि ऑफलाइन में सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स बच्चे को मिलते हैं। दूसरे चरण में आते हैं, दूसरी जो टिप्स है वो है सिलेबस को समझना, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा ऑलरेडी फोर्थ या फिफ्थ में है तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चे को आप सिलेबस समझाएँ, बताएँ कि क्या-क्या चीज़ें बच्चे के एग्जाम में आ सकती हैं। सिलेबस के साथ you have to go through very thoroughly, syllabus को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो understanding the syllabus is very important. बच्चों को फेमिलराइज करवाना पड़ता है सिलेबस के साथ और कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो बच्चों को कवर करने हैं, ठीक है, हर एक सब्जेक्ट में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो RIMC एग्जाम में नहीं पूछता उसको पढ़ के फ़ायदा नहीं है, ठीक है। जैसे इंग्लिश का पेपर है, इंग्लिश के पेपर में ग्रामर के साथ साथ राइटिंग पोर्शन भी है, लेटर राइटिंग बच्चों से पूछी जाती है, प्रेसी राइटिंग है, पिक्चर बेस्ड स्टोरीज बच्चे करते हैं, तो ये सब चीज़ बच्चों को करवाना ज़रूरी है, ओके। तो सिलेबस को समझना is very important, okay. The third point is now practice regularly, okay. तो एक बार आप सिलेबस को समझ गए तो फिर आप सिस्टमेटिकली टॉपिक वाइज जब चीज़ों को पढ़ेंगे तो ये तो मतलब it's very natural कि हम जब कोई चीज़ पढ़ते हैं तो उसको भूल जाते हैं। तो जब हम उसको बार-बार प्रैक्टिस करेंगे, बार-बार प्रैक्टिस करेंगे तो वो कहीं ना कहीं आ, हमारे अंदर इनकलकेट हो जाता है ना। जैसे हम कहते हैं ना मैथ्स की तैयारी अगर एक बार आपने कर ली बहुत अच्छी, तो एस तो आप कभी भी मैथ्स नहीं भूलेंगे। जैसे कि बच्चे एक बार अगर साइकिल चलाना सीख लेते हैं तो फिर कभी भूलते हैं क्या? ओके, तो आप कितनी प्रैक्टिस करते हो आपको याद होगा, वो दिन याद करो जब आप साइकिल चलाया करते थे, ओके, और कितने बार आप गिरे हैं लेकिन फिर भी आपने हार नहीं मानी और कॉन्टिन्यूसली आप कहीं ना कहीं तैयारी करते रहे साइकिल चलाने की। तो आप कैसे सीखे ना उससे, और जो अभी अब लाइफ टाइम कभी आप साइकिल नहीं भूल सकते। मैं भी साइकिलिंग करता हूँ, बचपन में सीखी थी, कभी भूल सकता हूँ क्या? हो जाता है in between in between break हो जाता है, कभी एक साल के लिए मैंने साइकिल नहीं चलाई, कभी कुछ समय के लिए नहीं चलाई, लेकिन फिर भी मैं कभी साइकिल चलाना नहीं भूल सकता। उसी तरीके से you have to practice regularly. अगर आप अपने सारे सब्जेक्ट्स को, मैथ्स को, इंग्लिश को, जीके को प्रॉपरली अगर उसको आप प्रैक्टिस करते रहेंगे, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को सॉल्व करते रहेंगे और सैम्पल पेपर्स को सॉल्व करते रहेंगे, तो आप बेसिकली एग्जाम्स का पैटर्न भी समझ पाएँगे और जो टाइम मैनेजमेंट है वो भी सीख पाएँगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस करना ज़रूरी है, फिर मॉक पेपर्स लगाना ज़रूरी है क्योंकि टाइम मैनेजमेंट भी तो समझना है। चलिए उसके बाद क्या है, उसके बाद फोर्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है that you have to seek guidance. बिना गाइडेंस के एग्जाम क्वालिफाई हो ही नहीं सकता। या तो पेरेंट्स खुद इतने काबिल हों या एकेडमिक्स में इतने अच्छे हों या उनके पास समय हो कि वो बच्चे को गाइड कर पाएँ। अगर वो गाइड नहीं कर सकते तो आपको कहीं ना कहीं बच्चे को कोचिंग सेंटर से तैयारी करवानी चाहिए, ये बहुत मैंडेटरी है, क्योंकि <clears throat> मैंने कहा ना कि एक, एक, एक प्रोफेशनल तैयारी चाहिए RIMC एग्जाम के लिए, ठीक है। तो वही पॉइंट मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि अगर आपको डिफिकल्टी है किसी भी सब्जेक्ट पे तो आपको बिल्कुल हेजिटेट नहीं करना चाहिए गाइडेंस लेने के लिए। आप कहीं से भी ले सकते हो, किसी टीचर से, किसी मेंटर से, किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट से जो बेसिकली स्पेशलाइज्ड हो RIMC एग्जाम के लिए, ठीक है। और यहाँ पर मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि हम लोग भी बच्चों को गाइड करते हैं RIMC, RMS और SAINIK SCHOOL में। तो अगर मैं स्पेसिफिकली RIMC की बात करूँ तो हमारा बहुत अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमसे गाइडेंस ले सकते हैं, ऑफलाइन आप हमारे पास आ सकते हैं, हमसे लाइव पढ़ सकते हैं, या आप हमसे रिकॉर्डेड कोर्स भी ले सकते हैं, ओके। और इवन हम लोग जो ओलंपियाड बेस्ड मैथ्स है वो भी हम बच्चों को करवा रहे हैं। और कहीं ना कहीं आप लोग तो हमसे फेमिलियर हैं, आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल देखते ही देखते हैं, तो एकेडमिक्स में मुझे लगता है कि आप लोग कहीं ना कहीं, अ, हमसे खुश हैं और कहीं ना कहीं फेमिलियर भी हैं। और जो बच्चे हमसे फेमिलियर हैं, खासकर हमारे जितने भी टीचर्स हैं जो एकेडमिक्स में हैं उनसे फेमिलियर हैं, तो उनको ज़रूर हमारे पास ऑफलाइन आना चाहिए और कहीं ना कहीं अपनी तैयारी RIMC के लिए करनी चाहिए, ठीक है। तो सीक गाइडेंस वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पेरेंट्स कभी-कभी सोचते हैं कि नहीं नहीं स्कूल में पढ़ते पढ़ते बच्चे का हो जाएगा, but it is next to impossible I would say, ठीक है। प्रॉपर गाइडेंस के बिना बच्चा RIMC का एग्जाम नहीं निकाल सकता। अच्छा, उसके बाद then you have to stay updated, क्योंकि भैया करंट अफेयर्स भी RIMC में पूछे जाते हैं, सिर्फ स्टैटिक जीके का पोर्शन नहीं, करंट अफेयर्स भी पूछे जाते हैं। और स्टे अपडेटेड मैं इसलिए भी कहता हूँ क्योंकि बाद में इंटरव्यू भी है, पूरा पैनल बैठता है इंटरव्यू का, ठीक है। और आपसे बहुत सारे करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कुछ जोग्राफिकल क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं आपके एरियाज के, जहाँ जहाँ से भी जिस जिस एरिया से आप बिलोंग करते हो वहाँ से भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो बे-, basically you have to keep yourself updated with current affairs, general knowledge, newspapers पढ़ें, मैगजीन्स पढ़ें, ऑनलाइन रिसोर्सेज से, या आप हमारे भी वीडियोस देख सकते हैं जो हम लोग करंट अफेयर्स के वीडियोस लाते हैं वीकली, तो वहाँ से भी आपको कहीं ना कहीं पता चलेगा कि what is happening around the world, okay. So stay updated is again a very important point. And then sixth point सबसे ज़्यादा स्ट्रेस दूंगा, this is the most important point, parents को बताना चाहता हूँ कि फिजिकल फिटनेस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेरेंट्स सिर्फ एकेडमिक्स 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 का भार बच्चों पे डाल देते हैं और उनको लगता है कि फिजिकल फिटनेस कुछ है ही नहीं। अरे मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस बात को बहुत ध्यान से समझिएगा, हम तो कहीं ना कहीं बच्चों के साथ प्रोसेस में चल रहे हैं काफ़ी समय से, और, और हम देख भी चुके हैं ये सारी चीज़ें कि फिजिकल फिटनेस कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चा जब तक पसीने से नहीं नहाएगा ना, उसके अंदर वो पॉजिटिविटी नहीं आएगी, और अगर बच्चे का की बॉडी हेल्दी है ना, तभी बच्चे का माइंड भी हेल्दी रहेगा और बच्चा और जल्दी ग्रैस्प करेगा। देखिए मैं और इंस्टीट्यूशन की बात तो नहीं कहूँगा, लेकिन मैं अपनी बात करता हूँ। मेरे जो एकेडमिक्स के जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने RIMC क्वालिफाई किया है, चाहे वो पुनः सलियांग हो, चाहे वो दर्शील हो, चाहे वो प्रतिबिंदिया पाल हो, सभी फिजिकली फिट थे, सभी फिजिकली एक्टिव थे, फुटबॉल खेलते थे, बैडमिंटन खेलते थे, पुशअप्स करते थे, रनिंग करते थे हमारे साथ। उन सभी ने RIMC का एग्जाम निकाला हुआ है। और कहीं ना कहीं मैंने आपको ये भी रिलेट करके बताया था कि physical fitness is somehow related to medical also. अगर आप फिजिकली फिट हो तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी आपको मेडिकल प्रॉब्लम होगी, ठीक है, अनलेस अनलेस एंड अनटिल कुछ और मेजर प्रॉब्लम है, ठीक है। तो फिजिकली फिट रहना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो ऑन अ डेली बेसिस बच्चों को कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी करनी ही चाहिए, चाहे वो बैडमिंटन खेलें। बैडमिंटन को मैं बहुत ज़्यादा प्रमोट करता हूँ क्योंकि मैं खुद खेलता हूँ, मुझे लगता है बेस्ट गेम है बैडमिंटन, बड़ा माइंड गेम भी है वो, और कहीं ना कहीं फिजिकल एग्जॉस्टिव गेम है ना, वो बड़ा डिमांड करता है आपसे एजिलिटी एंड ऑल। तो बच्चा अगर कायदे से एक घंटा भी बैडमिंटन खेले तो इट्स इनफ उसके लिए। तो प्लीज़ सारे पेरेंट्स से मेरी ये ये एक रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर फिजिकल फिटनेस को भी बच्चों के रूटीन में इंक्लूड करें। ये ना सोचें कि बच्चे के पास समय नहीं है, स्कूल जाता है, आता है, पढ़ता है, उसके पास बेचारे के पास समय नहीं है, उसका बचपन खराब ना करें आप। ये जो ऊपर की चीज़ें हैं ना, ये सारी बेकार है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। जो एकेडमिक्स के बारे में मैंने बताया ना, ये सब बेकार है इसके बिना। अगर फिजिकल फिटनेस नहीं है तो फिर ये एकेडमिक्स बेकार है, मैं आपको बता दूं। सारे पेरेंट्स को मैं डायरेक्टली बात कर रहा हूँ, डायरेक्टली अपील कर रहा हूँ मैं सभी पेरेंट्स से कि अगर if you are not focusing on physical fitness of your child तो ये सारा एकेडमिक्स बेकार है, यह बात आपको बहुत जल्द समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो रेगुलर बेसिस में एक्सरसाइज होनी चाहिए, आउटडोर एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अगर आपको RIMC का एग्जाम क्वालिफाई करना है, ठीक है। तो ये सारी रिटन एग्जाम से रिलेटेड थी। अब इंटरव्यू से रिलेटेड भी थोड़ी सी बातें मैं आपसे कह दूं। देखिए, इंटरव्यू में कहीं ना कहीं आपकी पर्सनैलिटी का असेसमेंट होता है, आप किस तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं ना, how how much confidently you are able to express yourself, ये सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो है बी कॉन्फिडेंट, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस इज द की, ये तो आपको पता ही है। इंटरव्यू में अगर आप अगर आप में if you are confident enough और कॉन्फिडेंस अगर दिख रहा है तो कहीं ना कहीं uh, जो इंटरव्यूअर है वो कहीं ना कहीं आपको एक्स्ट्रा मार्क्स तो देगा ही देगा। लेकिन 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 कॉन्फिडेंस भी तब आता है when you are well prepared, ठीक है। अगर मेरा कोई इंटरव्यू लेगा अभी और मुझे कुछ आता ही नहीं है, if I am not well prepared तो मेरे अंदर कॉन्फिडेंस कैसे आएगा, ठीक है। So you have to be well prepared, ठीक है। आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए, ठीक है। और बेसिकली किस तरीके से आप क्वेश्चंस को समझ रहे हो, किस तरीके से आप आर्टिकुलेट कर रहे हो, वो सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंटरव्यू की भी एक प्रॉपर गाइडेंस या प्रॉपर प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। ऑन अ डेली बेसिस जब आपका इंटरव्यू लिया जाता है या जब आ, आपके मॉक इंटरव्यूज लिए जाते हैं तो कहीं ना कहीं सारी चीज़ें आपको समझ में आती है और कहीं ना कहीं वहीं से बच्चा बच्चे के अंदर वो कॉन्फिडेंस भी देखने को मिलता है, ओके। अच्छा, अगला पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ अगर मैं आपसे बोल दूं कि कॉन्फिडेंस इज द की तो ये गलत होगा। आपको ये भी समझना पड़ेगा that you have to know yourself first, क्योंकि आपको अपने आप को ही तो एक्सप्रेस करना है और आप अपने आप को कब एक्सप्रेस कर पाओगे जब आपको अपने बारे में मालूम होगा। तो आपको अपने बारे में सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी आपके वीक पॉइंट्स क्या हैं, आपने क्या क्या अचीव किया है लाइफ में, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं कि आप क्यों RIMC ज्वाइन करना चाहते हो और RIMC ज्वाइन कर लिया तो फिर लेटर स्टेज में आप आर्म्ड फोर्सेस क्यों ज्वाइन करना चाहते हो या आप स्पेसिफिकली कौन सी आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन करना चाहते हो, क्यों करना चाहते हो, ये पूरी क्लैरिटी होनी चाहिए, मैं बता रहा हूँ बच्चे के अंदर, तभी वो इंटरव्यू में बेहतर कर सकता है। अच्छा, उसके अलावा तीसरा पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं हमेशा बच्चों से कहता हूँ बेटा you have to stay calm and composed, ठीक है। अब देखिए, अब कोई ना कोई आपका इंटरव्यू लेगा, मेरा भी लेगा, तो कहीं ना कहीं हम थोड़े से प्रेशर में तो आ ही जाते हैं, और जब हम प्रेशर में आते हैं तो हमारी परफॉर्मेंस थोड़ा सा ख़राब हो जाती है। ओके, जो हमारी एफिशिएंसी है ना, अब आपने इतना प्रैक्टिस करा है इंटरव्यू के लिए, लेकिन अगर आप थोड़े भी प्रेशर में आ गए तो आप उस तरीके से अपने आंसर्स नहीं दे पाएंगे, उतने कॉन्फिडेंस के साथ आप आंसर्स नहीं दे पाएंगे जितने आप, अ, दे सकते हैं। तो basically you have to be very calm and composed. मैंने बच्चों से बोला deep breathing is the key. आप लंबी लंबी सांसें लीजिए इस तरीके से, जैसे आपका इंटरव्यू है तो पहले आपने लंबी लंबी सांसें ली तो आप उतने में ही काम हो जाएंगे, ठीक है। तो और, और प्रैक्टिस के साथ धीरे धीरे चीज़ें आती हैं। जब आप किसी चीज़ में एक्सपर्ट हो जाते हो तो आराम से फिर आप काम ही रहोगे। जब आपको कोई चीज़ नहीं आती तो थोड़ा डर लगता है ना, तब आदमी तभी प्रेशर में आता है। जब आप प्रैक्टिस करोगे, इतने सारे मॉक इंटरव्यूज करोगे, तो कहीं ना कहीं आप आराम से फिर you will be, you will be staying calm and composed only. Okay, तो वो डीप ब्रेथ वाली बात मैंने जो कही थी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और, अ, प्रेशर में आते हो तो फिर प्रॉपर आई कांटेक्ट भी आप मेंटेन नहीं कर पाते, तो आई कांटेक्ट भी मेंटेन करना है और, अ, क्वेश्चंस को अच्छे से समझना है और उसके अकॉर्डिंगली जो पूछा गया है उसी के बारे में बात करनी है, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा बात नहीं करनी, ठीक है, जो स्पेसिफिकली पूछा गया है उसी का आंसर देना है। So stay calm and composed is again very important point. And then the last point is be honest. Loyalty और इंटीग्रिटी मैं क्या बताऊं कि फौज के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। If you are not loyal to yourself, if you are not loyal towards your family, आप आगे जो नया इंस्टीट्यूशन ज्वाइन कर रहे हो आप उसके साथ लॉयल हो ही नहीं सकते। मैंने हमेशा से बच्चों से कहा है that you will be judged by your past actions. अगर आपने पास्ट में कहीं ना कहीं अपने फैमिली से झूठ बोला है, अपने फ्रेंड्स के साथ झूठ बोला है या खुद से झूठ बोला है, तो आप फिर आगे आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता कि आप RIMC के साथ सच बोलोगे या आप आगे आर्म्ड फोर्सेस में लॉयल रहोगे या आपके अंदर की जो इंटीग्रिटी है वो बिल्कुल सही रहेगी। आपसे बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता। इंटरव्यू का मतलब ही क्या है कि आपके पास्ट एक्सपीरियंसेस के बेसिस पर हम ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि बच्चा कितना लॉयल है। So loyalty is the utmost thing for armed forces, ठीक है। लॉयल्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनके लिए, याद रखना। आपके अंदर दस कमियां हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लॉयल हैं और आप बता रहे हैं कि सर मेरे अंदर ये ये प्रॉब्लम्स हैं और इन पे मैं काम कर रहा हूँ और इनको मैं इस तरीके से ठीक करूँगा, उस बच्चे को कंसिडर किया जाएगा। जो बच्चा झूठ बोलेगा उसको कंसिडर नहीं किया जाएगा। So loyalty is very important, integrity is highly valued in armed forces. Okay, उसी की मैं बात कर रहा था। So you have to be honest, truthful in responses, even if it means admitting to shortcomings, ठीक है। तो अगर आपने अपनी कमियों को एक्सेप्ट कर लिया तो वो चीज़ आपके फेवर में जाएगी, ओके। और अगर आपने झूठ बोला, so they are trained psychologist, पूरा पैनल बैठता है, वो यूं समझ लेंगे कि आप झूठ बोल रहे हो। तो इंटरव्यू में ये चीज़ भी ध्यान रखना। तो मैं फिर से एक बार रिवाइज कर लेता हूँ कि एक तो आपको भैया you have to be confident, okay, वो कब आएगा जब आप प्रैक्टिस करते रहोगे। साथ ही साथ you should know about yourself, आपको अपने बारे में तो मालूम होना ही चाहिए, जाहिर सी बात है, क्योंकि आपसे आप ही के बारे में पूछा जाएगा। आपकी फैमिली के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, आप क्यों आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करना चाहते हो वो आपको मालूम होना चाहिए, why do you want to join RIMC, ये सारी चीज़ें हैं। Then you have to stay calm and compose, and then loyalty is the utmost thing जो रिक्वायर्ड है आर्म्ड फोर्सेस में, ठीक है।
एंड माई फाइनल थॉट्स, देखिए अब इतनी सारी बातें हमने कर ली RIMC के बारे में, और मैं एट द एंड यही कहना चाहूँगा कि एक RIMC बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी बच्चों के पास, जिन लोगों को RIMC के बारे में मालूम है या जो RIMC के लिए एलिजिबल भी हैं। तो मैं पेरेंट्स से ज़रूर कहूँगा कि आप ज़रूर सपोर्ट करो बच्चों को और RIMC की प्रिपरेशन ज़रूर कराओ, क्योंकि अगर बच्चे RIMC में नहीं भी क्वालिफाई होते हैं तो उसकी जो प्रोसेस है वो इतनी अच्छी है, एकेडमिक्स इतना अच्छा है, तो कहीं ना कहीं बच्चा एकेडमिक्स में बहुत अच्छा हो जाता है और आगे फ्यूचर में कहीं ना कहीं वो शाइन डेफिनेटली करता है। ये हमारा असेसमेंट है, ओके। और हम आपको एश्योरेंस देते हैं कि अगर बच्चा ठीक से RIMC की तैयारी करता है तो आगे आने वाले हर्डल से आगे आने वाले जो भी अपॉर्चुनिटीज़ बच्चे को मिलेगी उसमें बच्चा बहुत अच्छा करेगा। तो बेसिकली एक प्रॉपर माइंडसेट, ये पेरेंट्स का रोल होता है कि एक प्रॉपर माइंडसेट आप रखें RIMC की तरफ, बच्चों को RIMC की तैयारी पहले से करवाएं और आ, ये मत देखें कि कितनी सीट्स हैं, अगर एक भी सीट है तब भी आपको RIMC के लिए जाना चाहिए। और मैं तो यहाँ तक भी कहता हूँ कि अगर आपका बच्चा RIMC के लिए एलिजिबल नहीं है, मतलब आपको अभी RIMC के बारे में पता चला और आपने डेट ऑफ बर्थ देखी और आपने देखा कि बच्चा RIMC के लिए एलिजिबल ही नहीं है, तब भी आप ज़रूर बच्चे की RIMC की तैयारी करवाएं। नॉट फॉर द सेक कि उसके पास RIMC के अटेम्प्ट्स नहीं है या RIMC में वो नहीं जा सकता, हाँ, ताकि बच्चे का एकेडमिक्स बहुत अच्छा हो जाए, एक ओवरऑल पर्सनैलिटी बच्चे की बहुत अच्छी बन जाए, क्योंकि यही चीज़ है जो फ्यूचर में उसके काम आने वाली है। तो आई होप कि आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। एक बहुत ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो था सभी पेरेंट्स के लिए, सभी RIMC एस्पिरेंट्स के लिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।